इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपको आपके फ़ोन में इस तरीके से एक problem आ रही है कोई भी एप्लीकेशन ओपन करते वक्त, यहाँ पर मुझे WhatsApp ओपन करते वक्त problem आ रही है, app paused, you can use WhatsApp for यहाँ पर जो भी मिनट होगा आपका टुमारो। तो यहाँ पर बेसिकली problem क्या है कि किसी ने लिमिट लगा दिया है मेरे WhatsApp पे, तो वो कौन हो सकता है? अगर आप एक चाइल्ड हैं, बच्चे हैं, तो हो सकता है आपके पेरेंट्स ने या फिर आपके भाई बहन ने, किसी ने भी ये लॉक लगा दिया है आपके WhatsApp पे या Instagram पे या फिर स्नैपचैट या किसी गेम पर, कहीं पर भी आपको इस तरीके से लॉक लगा दिया होगा, इसी वजह से आपको इस तरीके से लिख कर आ रहा है। तो आप इसे हटाना चाहते हैं तो ये कैसे हटाएं यहाँ पर मैं बताऊंगा, लेकिन उससे पहले एक वार्निंग दे दूं। अगर आप एक छोटे बच्चे हैं, अगर आप बड़े हैं तो आप ये बेफिक्र होके करिए, बट अगर आप एक 18 साल से कम के छोटे बच्चे हैं तो आप अपने पेरेंट्स से परमिशन ले लें या फिर अपने बड़े भाई बहन से परमिशन ले लें, जो भी जिन्होंने भी ये लॉक लगाया है उन्हें बताइए क्या मैं इस तरीके से खोल लूँ, ठीक है। अगर वो परमिशन देते हैं तो आप जो तरीका मैं बता रहा हूँ इस तरीके से खोल लें। तो यहाँ पर मैं आपको दो तरीके बताऊंगा ये लिमिट हटाने की, क्योंकि देखिए मैं WhatsApp ओपन करने जा रहा हूँ तो बार बार यही लिख कर आ रहा है app Paused. तो आपको क्या करना है, अपने पेरेंट्स का फ़ोन ले लेना है या फिर भाई बहन का, जिस जिसने भी ये लॉक लगाया है उनका फ़ोन ले ले और उनके फ़ोन में देखिए आपको क्या करना है, ध्यान से देखिए, ढूंढना है उनके फ़ोन में आपको ये एप्लीकेशन मिलेगी फैमिली लिंक, तो आप इसे ओपन कर ले। अगर आपको ये एप्लीकेशन नहीं मिल रही उनके फ़ोन में तो आप क्या करें, सेटिंग्स में जाएं फ़ोन की अपने, उनके सॉरी, और यहाँ पर आपको बिल्कुल नीचे गूगल का ऑप्शन दिखाई देगा, इसे ओपन कर लें। ओपन करने के बाद नीचे की तरफ आप आएं तो आप यहाँ पर एक ऑप्शन देख पाएंगे पेरेंटल कंट्रोल्स, ये रहा, इसे ओपन कर लें एंड यहाँ पर गेट स्टार्टेड पे क्लिक करें। तो यहाँ पर पूछेगा कि ये किसका फ़ोन है, तो क्योंकि ये देखिए ये आपका पेरेंट का फ़ोन है और ये आपका फ़ोन है, तो आप यहाँ पर पेरेंट सेट कर लिखें। जैसे ही आप पेरेंट पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देखिए पहुँच जाएंगे। अब यहाँ पर आपको दिखा दूं, आपके फ़ोन में WhatsApp पे जो लॉक लगा है ये देखिए अभी भी लगा हुआ है, तो आपको यहाँ पर ऐप लिमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है।
ठीक है, तो देखिए ये व्हाट्सएप है, व्हाट्सएप पे इस तरीके का आइकन आपको दिख रहा होगा, ये लिमिट का आइकन है। तो इस पे आप क्लिक करें और ये लिमिट जो है इस पे क्लिक करके इसे ऑफ कर दें और डन कर दें। जैसे ही आप डन करते हैं तो यहाँ से वो रिमार्क हट जाएगा जो भी सिंबल था, और यहाँ पर व्हाट्सएप आप अपने फ़ोन में जाएंगे तो देखिए इसका कलर ग्रीन हो गया है और आप इसे ओपन कर सकते हैं। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। इस तरीके से आप अनलॉक कर सकते हैं।